नमस्कार दोस्तों, Shankar study point YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी लोगों के लिए ग्रुप डी स्पेशल में 30 क्वेश्चन जीके के लेके आए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। यदि आप चैनल पे अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिसमें प्रतिदिन आप सभी लोगों को साइंस से, जीके से, मैथ से और सभी से रिलेटेड प्रश्न दिए जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी, कौन सी नदी बनाती है? तो कौन सी नदी है वह? गंगा नदी सुंदरवन डेल्टा बनाती है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में रेल मार्गों का सबसे बड़ा जाल, जो रेल मार्ग है उसका सबसे बड़ा जाल किस राज्य में पाया जाता है? किसका? भारत में। तो उत्तर प्रदेश में जो रेलवे का सबसे बड़ा जाल है वह पाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह है कि संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी स्वर्ण उत्खनन की खान होमस्टेक किस राज्य में स्थित है? तो वह दक्षिण डकोटा में स्थित है। अगला है जो हमारा एंडीज पर्वतमाला होता है जो दक्षिण अमेरिका में है, उसका सबसे ऊंचा या सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? तो एगांग का गुआ के नाम से प्रसिद्ध है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व के अधिकांश पठारी भागों में किस व्यवसाय की प्रधानता पाई जाती है? तो वह उत्खनन की जो अधिकांश भागों में व्यवसाय है या उत्खनन की, वह सबसे ज़्यादा पाई जाती है। किस व्यवसाय का पूछा था, प्रधानता पाई जाती है, तो वह उत्खनन की है। कहाँ की बात कर रहा है? तो पूरे विश्व में। मेसेटा का पठार, मेसेटा का पठार कहाँ पर स्थित है? तो जो मेसेटा का पठार है वह स्पेन और पुर्तगाल में स्थित है, दो स्थान। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोगों का है कि कनाडियल, कनाडियल पैसिफिक रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो जो कनाडियन पैसिफिक रेल मार्ग है यह हैलीफैक्स से वैंकूवर तक जाता है। 1981 में स्थापित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? तो देहरादून। देहरादून में किसका है? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय है, जो कब स्थापित किया गया था? 1981 में। इसमें तीन क्वेश्चन बन जाएंगे कि भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का स्थापना कहाँ हुआ था? तो वह हमारा है देहरादून। और कब स्थापित हुआ था? तो 1981 में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ब्लैक हिल, ब्लैक हिल ब्लू पहाड़ और ग्रीन पहाड़ नाम पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? तो ये दोनों जो पहाड़ियाँ हैं वह संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। कौन-कौन सी? ब्लैक हिल, ब्लू पहाड़, ग्रीन पहाड़ के नाम से हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चिनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो बारह लाचा दर्रे से जो हमारी चिनाब नदी होती है वह निकलती है। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि भारत में कोयला जो है वह प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है? कई बार आ रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, जो गोंडवाना क्षेत्र में पाया जाता है। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में तथा किस नदी पर स्थित है? तो यह महानदी पर स्थित है और किस राज्य में है? तो यह राज्य ओडिशा होता है। और कौन सी परियोजना है? वह है हीराकुंड परियोजना। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है रवांडा की राजधानी क्या है? तो किगाली है। माउंट एटना किस पर्वतमाला में स्थित है? तो सिसिली जो इटली में पड़ता है उस पर्वत, पर्वतमाला में स्थित है माउंट एटना। इसमें आप सभी लोगों के लिए आज मैं 30 क्वेश्चंस को लेके आया हूँ। चलिए अगला देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे बसा है? तो मर्ले डार्लिंग नदी है जो 3717 किलोमीटर में फैली है। इस नदी पर हमारा ऑस्ट्रेलिया बसा हुआ है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियरी ने ग्रीनलैंड की खोज की थी। चलिए आगे चलते हैं। सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो साल्टो एंजिल जो है वह सबसे ऊंचा जलप्रपात होता है और यह वेनेजुला में पाया जाता है। डोडोमा किस देश की राजधानी? कौन सी? डोडोमा। तो तंजानिया की राजधानी क्या है? डोडोमा है। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि युगांडा की राजधानी क्या है? युगांडा। तो युगांडा की राजधानी हमारा कंपाला है। क्या है? कंपाला। किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है? तो 3 जनवरी को होती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। माइनस एक अंश डिग्री पर देशांतर की सबसे अधिक दूरी न्यूनतम होती है तो कब? भूमध्य रेखा पर।
दहाड़ता चालीसा क्या है? तो ये भी कई बार आ चुका है प्रश्न, इसको भी इम्पोर्टेंट में कर लीजिएगा। यह दहाड़ता चालीसा दक्षिणी गोलार्ध में 40 अंश अक्षांश के पास का स्थान है, जहां तेज पछुआ हवाएं चलती है, उसी को हम लोग दहाड़ता चालीसा कहते हैं। कितने अंश पे है? तो दक्षिणी गोलार्ध के 40 अक्षांश पर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि मओरी का मूल निवास कहाँ है? तो न्यूजीलैंड में है। कहाँ पर है? तो न्यूजीलैंड में। तुंगभद्रा तथा भीमा की नदियाँ किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। कौन कौन सी? तुंगभद्रा और भीमा नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम या चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? पारसनाथ उसका नाम है, सबसे ऊंची चोटी का नाम छोटा नागपुर पठार में। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो कौन सा? अरब प्रायद्वीप है, ठीक। और जो कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? तो वह बत्तीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। सिनकोना, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा जा रहा है। सिनकोना वृक्ष से मलेरिया की कौन सी दवा बनाई जाती है या बनाया जाता है? तो कुनैन की दवा बनाई जाती है। भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? तो वह इंदिरा गांधी नहर, जो राजस्थान नहर परियोजना के नाम से भी जानी जाती है। अगर या राज, राजस्थान नहर परियोजना बोला जाए या इंदिरा गांधी नहर परियोजना बोला जाए तो यह भारत के सबसे बड़ी नहर परियोजना में से ये जानी जाती है। चलिए अगला है, भाखड़ा नांगल परियोजना में मानव निर्मित झील किस नाम से जाना जाता है? तो गोविंद सागर के नाम से ये मानव निर्मित है। किसके द्वारा? मैन मेड के द्वारा निर्मित है। अगला है, किस ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी जाती है? तो मंगल को लाल तारा के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थे आप सभी लोगों के लिए जीके के तीस प्रश्न, जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे। यदि वीडियो आप सभी लोगों को अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करना ना भूलिएगा। और पर डे इस प्रकार से आप सभी लोगों को वीडियो मिलती रहेगी। Thanks for watching.